नमस्कार, Chandigarh दूरदर्शन में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं कार्यक्रम स्वस्थ जीवन। जीवन ऐसा जियो कि सबको हो तुम पर मान, लाखों दानों में सबसे बड़ा नेत्रदान। जी हां, प्रकृति के भिन्न भिन्न रंगों का लुत्फ उठाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है स्वस्थ नेत्र। लेकिन हम में से कुछ मित्र इस तरह के भी है जो या तो कम या पूर्णतः दृष्टि ना होने की वजह से इस रंग भरी दुनिया में भी बेरंग सा महसूस करते हैं। तो क्या हम उनके लिए कुछ कर सकते हैं? क्या हमारी उनको लेके कुछ जिम्मेदारी है? इन्हीं बातों के जवाब देने के लिए भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय नेत्रदान पखवाड़ा हर वर्ष मनाया जाता है और आज इसी मुद्दे के ऊपर जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में राब्ता बनाया है डॉक्टर सुदेश कुमार आर्य जी ने, जो सेक्टर 32 में प्रोफेसर एंड इंचार्ज हैं eye camp government medical college Chandigarh में। स्वागत सर।
Thank you Sachin ji.
Doctor साहब, सबसे पहला सवाल, ये पखवाड़ा कब से कब तक मनाया जाता है और इसको मनाने के पीछे का उद्देश्य क्या है?
भारत सरकार की तरफ से हर साल 25 अगस्त से 8 सितंबर तक ये पखवाड़ा मनाया जाता है। इसका उद्देश्य ये है कि हमारे देश के अंदर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो हमारी जो पुतली होती है, जिसको Cornea भी कहते हैं, उसमें एक खराबी होने की वजह से वो देख नहीं पाते। तो हमारे देश के अंदर काफ़ी कम लोग नेत्रदान कर पाते हैं या करते हैं।
जी।
तो उस नेत्रदान को बढ़ावा देने के लिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चीज़ को समझें और जो नेत्रहीन लोग हैं उनको मदद कर सकें, ये हर साल जागरूकता फैलाने के लिए गवर्नमेंट ये प्रोग्राम चला रही है।
जी।
जैसे इस साल अठतीसवां प्रोग्राम चल रहा
जी आ, हर वर्ष कोई थीम भी डिसाइड की जाती है इस प्रोग्राम के लिए या एक ही थीम को लेके हर साल हर वर्ष इस पर इस पर प्रोग्राम किया जाता है?
है। इसमें पखवाड़े के अंदर थीम यही है कि हम कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नेत्रदान में जोड़ सकें।
सर, क्या वजह है कि कई बार बहुत छोटी छोटी बीमारियां जो हैं वो नेत्रहीनता की तरफ बदल जाती हैं, तो क्या वजह है कि ऐसा कुछ हम लापरवाही है या फिर पूरी जा, पूर्ण जागरूकता ना होना है जो हम छोटी सी बीमारी को नेत्रहीनता में बदल लेते हैं?
आपने बड़ा अच्छा प्रश्न पूछा कि हमारे देश के अंदर कई सारी ऐसी प्रॉब्लम है, अगर अगर हम उनको ठीक कर लें तो हमारा नेत्रहीन लोगों की संख्या वैसे ही कम हो जाएगी।
जी।
जैसे सबसे जो मुख्य समस्या जो हम देखते हैं, जैसे आजकल जैसे आई फ्लू चल रहा है, तो इस आई फ्लू के ज़माने में या हमेशा कभी ना कभी जैसे आँख के अंदर कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो हम देखते हैं कि लोग सीधा केमिस्ट के पास जाते हैं और उनसे पूछ लेते हैं हमें कोई दवाई दो, और केमिस्ट भी मोस्टली हम देखते हैं कि कुछ भी दे सकते हैं, तो बिना किसी आई स्पेशलिस्ट के पास जाए अगर हम डायरेक्टली केमिस्ट के पास जाते हैं, खासकर ऐसा केमिस्ट जो ज़्यादा पढ़ा लिखा भी नहीं है, तो उसका रिजल्ट होता है कि वो आंखों में स्टीरॉयड दे देते हैं।
जी। जी। कुछ भी दे देता। जी। हम्म। हम्म।
तो जब भी हम आंखों के अंदर स्टेरॉयड आई ड्रॉप डालेंगे, अगर किसी को आई फ्लू है और साथ में स्टेरॉयड डाल दिया और उसके अंदर आंख में बहुत डिस्चार्ज था, तो पूरी संभावना है कि उसकी जो पुतली खराब भी हो सकती है।
जी।
तो इसलिए आंखों के अंदर कोई भी ड्रॉप अगर हमने डालनी है तो बिना किसी आई स्पेशलिस्ट के, आंखों के डॉक्टर के सलाह के बिना कुछ भी नहीं डालना चाहिए।
जी।
कुछ लोग हमने देखा है कि जैसे आंख में कुछ कचरा आ गया या कुछ भी हुआ, कुछ रड़क हो रही है छोटी मोटी, तो क्या करेंगे, घर के अंदर बैठे बैठे कुछ शहद डाल लेंगे, कुछ दूध डाल लेंगे, गुलाब जल, कुछ भी उनको जो लगता है भी ये डालने से ठीक हो सकता है, अपने आप डालते हैं।
जी। जी।
तो जो सेल्फ मेडिकेशन है, मतलब खुद अपना इलाज करना बिना आंखों के स्पेशलिस्ट को दिखाए, एक बहुत बड़ा कारण है हमारे देश के अंदर जिससे काफ़ी लोग अपनी कॉर्निया को ख़राब कर बैठते हैं।
स्पेशली जी। जी।
तो हमें इसलिए ये नहीं करना चाहिए।
सेल्फ मेडिकेशन एक सबसे बड़ी वजह है कि हम खुद डॉक्टर बन जाते हैं, हमें लगता ही नहीं कि ज़रूरत है डॉक्टर के पास जाने की। और शायद एक बहुत बड़ी वजह, और दूसरी आपने एक बात बताई कि केमिस्ट के पास जब हम स्टेरॉइड्स वगैरह लेते हैं वो भी काफ़ी नुकसानदायक। तो डॉक्टर साहब, प्लेज, आई प्लेज मैंने सुना है अक्सर, तो आई प्लेज का क्या मतलब है और कौन ले सकता है कौन नहीं ले सकता है?
तो बेसिकली जैसे मैंने बताया कि हमारे देश में कम से कम 30 लाख लोग ऐसे हैं जिनकी कॉर्निया ख़राब है, और इसमें से 2 लाख लोग ऐसे हैं जिसकी दोनों आइज़ की कॉर्निया ख़राब है।
जी। जी।
और हर साल कम से कम कम से कम चालीस पचास हज़ार लोग, मतलब उससे भी ज़्यादा हर साल नए और जो कॉर्निया ख़राब कर बैठते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो फिगर जो नेत्रहीन लोगों की जो कॉर्निया की वजह से बढ़ती जा रही है।
जी।
तो इसलिए इसको कंट्रोल करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका तो यह है कि हम सबसे पहले जागरूकता फैलाएं।
जी।
तो जागरूकता फैलाने के लिए हमें आंखें दान के लिए शपथ लेनी चाहिए, जिसको हम बोलते हैं प्लेज।
ओके।
तो प्लेज का सिंपल मतलब है, जैसे हमारे जैसे आई बैंक की टीम है तो वो लोग जाते हैं, जो भी बुलाते हैं, या इवन ऑनलाइन भी कर सकते हैं। तो आई बैंक हमारा जो वेबसाइट है सेक्टर बत्तीस Medical College की, तो वहाँ पे हम जाएंगे तो आई बैंक आ जाएगा, तो उसके अंदर फॉर्म भर देते हैं। तो प्लेज करने का मतलब ये है कि मैं जीते जी मैं शपथ लेता हूँ कि मैं अपनी मृत्यु के बाद अपनी आंखें दान करूँगा।
जी।
कहाँ पे दान करूँगा? जो भी आपके आसपास नेत्र का बैंक है, आई बैंक जिसको हम कहते हैं, तो वहाँ पे दान कर सकता है।
जी। ठीक है।
तो एक्चुअल में फ़ायदा कब होगा? जब मृत्यु के बाद आंखें दान की जाएंगी। तो जो प्लेज करते हैं, शपथ लेते हैं, वो जीते जी करते हैं, ठीक है, लेकिन दान कब होएगी?
जी।
जब मरने के बाद। तो जब व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी, जिसने प्लेज कर रखा है, तो उसकी आंखें प्लेज की हुई फिर आई बैंक को जैसे फ़ोन करेंगे उनके घर वाले, तो आई बैंक की टीम आएगी, उनके घर से ही नेत्र ले जाती है।
जी। जी। जी।
डेड बॉडी को हॉस्पिटल में लाने की जरूरत नहीं पड़ती।
जी। अ, आपने बोला कि अ, परिवार घर पे बुलाता है जब भी ऐसी किसी ने प्लेज ली होती है, तो कई बार ऐसा होता है कि परिवार की तरफ से वो सहयोग ही नहीं मिल पाता, तो क्या ऐसी भी चुनौतियां सामने आती हैं जहां पे अ, एक इंसान ने मरने से पहले प्लेज तो ले ली, लेकिन परिवार से इस चार बारे में बातचीत कभी हुई नहीं, या परिवार इस चीज़ को लेके अ, मतलब सहयोग करने को तैयार ही नहीं, तो फिर ऐसी चुनौती को किस तरह से?
तो बेसिकली कानून की दृष्टि से, क्योंकि एक कानून है जिसके तहत आई बैंक एक्ट बोलते हैं उसको, ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट एक्ट, तो उस एक्ट के हिसाब से सारा काम होता है नेत्रदान का।
जी। जी।
तो जब भी हम किसी का नेत्र लेंगे, हमें उनके घर वालों के जो सबसे नियरेस्ट है, जैसे मान लो पेरेंट्स हो सकते हैं, ब्रदर सिस्टर या बच्चे, उनकी कंसेंट के बिना हम नेत्रदान नहीं ले सकते।
जी। जी।
तो इसलिए प्लेज का फ़ायदा ये होता है कि जब हम प्लेज कराते हैं तो प्लेज के अंदर जो व्यक्ति आंखें दान करना चाहता है उसके साइन होते हैं, प्लस उसके घर वालों के भी सिग्नेचर होते हैं, जिससे उनके घर वालों को ये समझ आ जाती है कि ये व्यक्ति आंखें दान करना चाहता है अपनी मृत्यु के बाद।
जी। जी।
तो इसलिए प्लेज का फ़ायदा होता है। लेकिन प्लेज के बाद अगर वो घर वाले ज़्यादा मोटिवेटेड नहीं है तो फिर वो मना भी कर सकते हैं।
हम्म। जी।
अगर किसी ने प्लेज किया है लेकिन घर वालों ने अगर उसकी मृत्यु के बाद आंखें दान करने से मना कर दिया, कंसेंट पे साइन करने से मना कर दिया, तो हम नेत्रदान नहीं ले सकते।
हम्म। जी।
तो इसलिए प्लेज करते हुए सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि हम खुद तो मोटिवेटेड हैं, साथ में हमारे घर वाले भी पूरी तरह से मोटिवेटेड होने चाहिए। वो जब तक वो प्रेरित नहीं होंगे तो फिर नेत्रदान होगा नहीं।
तब तक जी। तो जब हम रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो इसके किसी भी तरह के कोई चार्जेस होते हैं, या फिर जब नेत्रदान होता है तो क्या उस समय भी कोई फीस या कोई रजिस्ट्रेशन चार्जेस वगैरह लगते हैं?
तो ये जो आई बैंक का पूरा प्रोग्राम है ये सारा का सारा बिल्कुल समाज सेवा है।
जी। जी।
तो कोई प्लेज करता है उसको कोई पैसा ना देना होता है ना लेना होता है। इसी तरह जब आंखें दान करते हैं तो जो दान करता है उससे कोई उसको कोई पैसा नहीं दिया जाता।
जी।
जो कॉर्निया जिसको हम लगाते हैं नेत्रहीन, उनसे कोई पैसा लिया नहीं जाता।
जी।
तो ये सब कुछ टोटली बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये एक समाज सेवा है।
जी।
तो जिनके जिनके नेत्र कॉर्निया ठीक है, मृत्यु के बाद वो दान करते हैं, तो जो नेत्रहीन है उनको फ्री ऑफ कॉस्ट लगाया जाता है। तो इसमें कोई पैसा ना देना होता है ना लेना होता है।
जी। अ, इंसान की मृत्यु के बाद कितना वक्त होता है एक नेत्रदान करने के लिए आपकी टीम के पास उन इन आंखों को संभालने के लिए, तो कितना वो वक्त होता है?
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आपने प्रश्न पूछा। जैसे मृत्यु होती है तो हमारे जैसे शरीर के सारे अंग ठंडे हो जाते हैं, उसके बाद हमारा सारा जो मेटाबॉलिज्म जिसको हम बोलते हैं वो धीरे धीरे ख़राब हो जाता है।
ठंडे हो जाते हैं, जी। जी।
तो हमारी जो पुतली है छः घंटे तक बिल्कुल नॉर्मल जैसी होती है वैसी रहती है। अगर उससे ज़्यादा टाइम लग जाएगा तो हमारी पुतली जो है सफ़ेद हो जाएगी। तो सफ़ेदी होने की वजह से फिर अगर हम दान कर भी देंगे और जिसको हम लगाएंगे तो उसमें उतनी रोशनी नहीं आएगी।
जी।
तो इसलिए लोगों को ये सलाह दी जाती है कि जब मृत्यु हो जाए तो इमीडिएटली उनको आई बैंक के टेलीफोन नंबर पे फ़ोन करना चाहिए, ताकि विद इन सिक्स आवर छः घंटे के अंदर टीम आ जाए और आंखें दान ले ले।
जी। हो सके।
अगर आंखें दान हो जाएंगी छः घंटे के अंदर तो जिसको हम कॉर्निया वो लगाएंगे तो उसको फिर अच्छा दिखेगा।
नेत्रदान करने से पहले क्या किसी तरह का कोई टेस्ट भी करना पड़ता है या फिर कोई और प्रिकॉशन या क्या सावधानियां लेनी ज़रूरी हैं जब हम नेत्रदान करते हैं?
तो उसमें मैं देखो, जब मृत्यु हो जाती है तो घर वालों को क्या करना चाहिए, जो डेड बॉडी है उसकी आंखों को ढक देना चाहिए और अगर ऊपर पंखा चल रहा है तो उसको बंद कर देना चाहिए।
जी। जी।
अगर बेस्ट है, अगर एयर कंडीशन रूम है, एसी घर पे लगा हुआ है तो सबसे बेस्ट है एसी चला दो और आंखों पलकों को बंद कर दो।
जी।
अगर मान लो गर्मी ज़्यादा है, एसी नहीं है, पंखा बंद करके क्या करना चाहिए, जो ठंडा कॉटन लेके ना, रुई लेके उसको गीला करके आंखों के पलकों के ऊपर लगा दो। इसका पर्पज़ ये रहेगा कि हमारी जो आंख है वो ठंडी रहेगी। ठंडी रहने से उसके अंदर फिर जो धुंधलापन वो नहीं आएगा।
जी।
तो फिर छः घंटे छः घंटे तक कॉर्निया बिल्कुल बेस्ट रहेगी।
जी।
उसके अलावा जैसे मृत्यु होनी है तो एकदम आई बैंक का नंबर है, उसको कॉल करना है।
जी।
तो जो भी जहाँ भी रहता है उसके आसपास जो भी आई बैंक है उसको कॉल कर सकते हैं। जैसे हमारा जो Chandigarh का सेक्टर बत्तीस का जो आई बैंक का नंबर है nine eight one four eight two one two one two.
जी।
तो इस नंबर पे जब भी फ़ोन करेंगे हमारी टीम 24 घंटे तैयार रहती है।
जी।
उसके अलावा जब टीम जाएगी तो सबसे पहले कंसेंट फॉर्म होगा, उसमें पूछेंगे मृत्यु कैसे हुई, मृत्यु का सर्टिफिकेट चाहिए।
हम्म। हम्म।
अगर घर पे डेथ हुई तो सर्टिफिकेट नहीं है तो फिर डॉक्टर जाके देखेगा अभी वो मृत है कि नहीं है।
जी।
और फिर साथ में कंसेंट फॉर्म पे सिग्नेचर कराएंगे, साथ में एक ब्लड सैंपल भी लेते हैं। तो ब्लड सैंपल इसलिए लिया जाता है ताकि अगर किसी को मान लो एचआईवी था या कुछ हेपेटाइटिस या कुछ और दो तीन बीमारियां हैं, वो हमें रूल आउट करनी होती हैं।
जी। हम्म।
तो ब्लड सैंपल ले जाते हैं, उनको हम अपने हॉस्पिटल में जाके चेक करते हैं।
जी।
अगर वो रिपोर्ट्स नेगेटिव हैं तो फिर हम उस कॉर्निया को दूसरे को लगाएंगे जो नेत्रहीन है। अगर वो पॉजिटिव आ जाते हैं फिर उसको हम यूज़ नहीं करते, उसको हम फिर रिसर्च में यूज़ करते हैं।
जी।
तो ब्लड सैंपल लेना है, कंसेंट फॉर्म पे सिग्नेचर कराने हैं, बस इतना कुछ करना है।
जी।
तो ये पाँच सात मिनट का काम होता है। और दोनों आंखों को निकालने में हम सिर्फ दस से पंद्रह मिनट लगाते हैं, उसमें ज़्यादा लंबा चौड़ा समय नहीं लगता।
जी। हम्म। जी। जी।
इसलिए कोई ये सोचे कि अगर हम आई बैंक को कॉल करेंगे तो हमारा फ्यूनरल जो हमारा क्रीमेशन का प्रोग्राम सारा लेट हो जाएगा, डिले हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होता।
वो वक्त डिले हो जाएगा। जी।
तो हम इमीडिएटली सारा कुछ, बहुत ही टीम इमीडिएटली आती है और दस पंद्रह मिनट के अंदर सारा काम हो जाता है।
जी। हम्म। जी, अ, अब अगर एक व्यक्ति के पास दो आंखें हैं तो इन दो आंखों से हम किसी एक ही व्यक्ति को रोशनी दे सकते हैं या एक से ज्यादा व्यक्तियों को भी इन दो आंखों से रोशनी दी जा सकती है?
देखो, आजकल जो हमारी टेक्नोलॉजी है, हमारा जो कॉर्निया ट्रांसप्लांट का बहुत एडवांस हो चुका है।
जी।
तो इस पहले हम क्या करते थे, हमारी आंखों में छः लेयर होती हैं, छः परतें हैं।
जी।
तो हम क्या करते थे, एक व्यक्ति जो नेत्रहीन है उसको सारी की सारी छः की छः परतें लगाते थे, क्योंकि हमें और कोई तरीका नहीं था।
अच्छा। जी।
लेकिन अब ऐसी टेक्निक आ गई है जिसमें हम सारी परतें अलग अलग कर सकते हैं। तो इस तरह से मान लो किसी की अगर परत नंबर तीन खराब है तो हम उसकी परत नंबर तीन ही बदलेंगे।
जी।
अगर किसी की छः नंबर खराब है तो छः बदलेंगे।
बाकी वैसे ही रहेगा। जी।
तो इस तरह से हम सारी की सारी परतें एक को नहीं लगाते।
जी।
तो इस तरह से अगर हम जो हम प्रैक्टिकली कर पा रहे हैं, एक व्यक्ति है जिसकी दो कॉर्निया है, वो दो कॉर्निया कम से कम छः लोगों में तो लगा ही सकते हैं।
अरे वाह। जी।
तो मतलब एक व्यक्ति जो मृत्यु के बाद कम से कम छः लोगों को रोशनी दे सकता है।
रोशनी दे सकता है।
और दूसरी बात, जो हमने कॉर्निया लगाई, वो व्यक्ति अब जो देख पा रहा है, वो व्यक्ति अपनी मृत्यु के बाद फिर आंखें वो दान कर सकता है।
जी। हम्म। जो लगा गौर नहीं।
तो मतलब अब एक व्यक्ति मतलब जिसकी मृत्यु होगी उसने छः को रोशनी दी, वो छः लोग फिर हर व्यक्ति छः को आगे रोशनी दे सकता है।
आगे छः। जी।
तो इस तरह से मतलब एंडलेस मतलब बेनिफिट है, हम मतलब काउंट नहीं कर सकते कि एक व्यक्ति कितने लोगों को फायदा दे सकता है।
जी। तभी नेत्रदान को महादान कहा गया है कि जितनी ज़्यादा हम रोशनी दे के जा सकते हैं और हमारे जाने के बाद भी अगर हमारी आंखों से कोई देख पा रहा है तो उससे ज़्यादा बढ़िया खुशी की बात कोई हो नहीं सकती।
बिल्कुल, हाँ जी, बिल्कुल। जैसे आप बता रहे हैं कि जैसे मृत्यु के बाद हमने क्या करना है, या तो बॉडी को जला देना है या दबा देना है।
जी। जला देना है, दबा देना है।
जी।
अगर ये काम करने से पहले सिर्फ आंखें निकाल लें और उसको दान कर दें तो जाते जी जाते जाते हमारी आंखों से कोई ना कोई फिर सारी उम्र देखता रहेगा।
जी। सारी उम्र देखता है। जी। अ, कई बार इस तरह भी होता है कि कुछ लोग जन्म से ही अंधे होते हैं, तो क्या नेत्रदान के द्वारा उन्हें भी रोशनी दी जा सकती है?
एक्चुअली हमें ना जब भी कोई नेत्रहीन है उसका हम पूरा टेस्ट करते हैं, तो अगर कोई नेत्र से है तो उसके कारण जो जन्मजात अंधा है उसके कई सारे कारण हो सकते हैं।
जी।
अगर तो उसकी सिर्फ पुतली ख़राब है, उसका पर्दा ठीक है, बाकी सब कुछ ठीक है, तो उसकी रोशनी आ जाएगी।
जी।
मान लो कि उसका पीछे का हिस्सा ख़राब है तो फिर पुतली बदलने का फ़ायदा नहीं होगा।
हम्म।
तो इनफैक्ट जन्मजात भी और बाकी जो भी है उन सब में हम जिसकी पुतली ख़राब है उसका हमें पर्दा भी चेक करना होता है, अल्ट्रासाउंड करते हैं और बाकी टेस्ट करते हैं।
जी।
तो सारे टेस्ट करके हमें लगता है कि इसका पीछे का हिस्सा ठीक है, सिर्फ आगे का ख़राब है, तो फिर उसकी आगे का जो पुतली बदलने से उसको दिखना शुरू हो जाएगा, चाहे वो जन्मजात हो चाहे वो बाद में भी हो।
जी। तो ये डिपेंड करता है कि किस सिचुएशन में उसकी जो आइज हैं वो उस पे है।
हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा डॉक्टर साहब, एक बात और, अगर मुझे नेत्रदान करना है तो स्वास्थ्यिक तौर पे, मानसिक तौर पे किस तरह की चैलेंजेस या किस तरह से मुझे फिट होना ज़रूरी है? मतलब क्या स्वास्थ्य के तौर पे अगर मैं अगर अभी अपनी आई डोनेट करना चाहता हूँ तो स्वास्थ्य के तौर पे मेरा क्या फिट होना ज़रूरी है?
तो बेसिकली जो भी आंखें दान करना चाहता है उसका कुछ भी नहीं चाहिए हमें।
जी।
हमें सिर्फ उसमें दो चीज़ें देखनी है कि उसको एड्स की बीमारी थी कि नहीं थी, और दूसरा उसको हेपेटाइटिस था या नहीं था।
जी। जी।
तो उसके लिए वो हमें जब हम उसका कॉर्निया लेंगे, साथ में ब्लड सैंपल ले लेंगे, तो हम जांच करेंगे।
जी।
तो जिसको नेत्र दान करना है उसको कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, चाहे व्यक्ति को शुगर की बीमारी हो, चाहे उसको थायराइड की बीमारी हो, चाहे उसको चश्मा लगा हो, चाहे उसको आंखों का कोई भी ऑपरेशन हुआ हो या शरीर का कोई ऑपरेशन हुआ हो, उसको कोई भी बीमारी हो तो हर बीमारी में हम आंखें दान कर सकते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी। अच्छा। जी, मतलब सिर्फ और सिर्फ हेपेटाइटिस बी और एचआईवी जो जिन लोगों को होता है जी, वो एक्सपेरिमेंट के लिए या फिर जो होगा उसके लिए।
उनको उनको दान वो भी ले सकते हैं, लेकिन उसको हम फिर यूज़ नहीं करेंगे, या या रिसर्च के लिए वो भी ले सकते हैं, लेकिन हम उसको जो नेत्रहीन है उसकी आंख में नहीं लगाएंगे, क्योंकि वो बीमारी फिर उसको जा सकती है।
जी। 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 ऑपरेशन जब नेत्रदान का होता है तो कितना खर्चा हो जाता है या फिर इसकी कोई स्पेसिफिकली अलग शरीर से करने में कितना वक्त लग जाता है?
देखो, जो नेत्र दान कर रहा है उसका तो कोई खर्चा होना नहीं, उसको तो हमने कॉर्निया लेके आ गए।
जी।
अब जिसको जो नेत्रहीन है उसको जब कॉर्निया ट्रांसप्लांट करेंगे तो उसमें हमारे हॉस्पिटल के अंदर ऑलमोस्ट सारी चीज़ें फ्री मिल जाती हैं।
जी। हम्म। जी।
थोड़ा सा सामान जो ऑपरेशन के दौरान चाहिए होता है वो हम उसको मंगाते हैं, लेकिन जो कॉर्निया है वो टोटली फ्री लगता है, तो इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं आता।
जी।
अगर कोई बहुत गरीब व्यक्ति है तो उसको बिल्कुल हम फ्री में भी कर देते हैं।
हम्म। जी। अ, जैसे कि हम बात करते हैं कि फिंगरप्रिंट्स हर एक इंसान के अलग होते हैं, ब्लड ग्रुप्स भी अलग होते हैं, तो अ, क्या आईज में भी कुछ ऐसा होता है कि ग्रुप्स में बटी होती हैं, तो अगर मैं बी नेगेटिव का हूं तो मैं अगर आई डोनेट करना चाहता हूं वो बी नेगेटिव वाले कोई हो सकती है, क्या ऐसा भी कुछ है या फिर मैं किसी को भी अपनी आई डोनेट कर सकता हूं?
तो सौभाग्य से जो नेत्रदान का मामला है बहुत ही सिंपल है, क्योंकि जो ब्लड ग्रुपिंग है आंखों के अंदर ऐसी कोई ग्रुपिंग नहीं होती, क्योंकि आंखों के अंदर जो कॉर्निया है बिल्कुल एवास्कुलर, मतलब उसके अंदर कोई ब्लड सप्लाई नहीं होती।
जी। जी। नहीं होती।
तो जो भी किडनी या कुछ ऑर्गन जो रिजेक्ट होते हैं उसका कारण क्या होता है, क्योंकि वो सारे उसके अंदर ब्लड होता है, कॉर्निया के अंदर ब्लड नहीं होता। तो इसलिए कोई भी व्यक्ति किसी भी का कॉर्निया किसी को भी लगाया जा सकता है।
जी।
तो ब्लड ग्रुप का उसका कोई लेना देना आई डोनेशन से नहीं है। तो हम प्रैक्टिकली करते भी ऐसे ही है, जैसे हमारे हॉस्पिटल के अंदर हर मंगलवार को कॉर्निया क्लिनिक होता है, तो जो भी नेत्रहीन व्यक्ति है उनका नाम दर्ज कर लेते हैं।
जी।
फिर उनका जब डोनेशन आती है तो हम उनको उसी वेटिंग लिस्ट से बुलाते हैं, उनका नाम लिख लिया, फिर जिसकी बारी होती है उसको बुलाते हैं।
जी। जी।
तो डोनेशन कहीं से भी आ रही हो तो लगने वाला लगाना किसको है, जिसका वेटिंग में नाम है, तो वो सीरियल ऑर्डर में चलता रहता है, क्योंकि किसी की कॉर्निया किसी को भी लगाई जा सकती है, हमें ये नहीं मैच करने की आवश्यकता इसमें नहीं पड़ती।
हम्म। जी। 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 अ, अगर मैंने प्लेज जो है वो Chandigarh में ली है और मेरी मृत्यु है Chandigarh से बाहर कहीं हो जाती है, तो क्या मुझे मतलब वापस मेरी, क्योंकि इतना वक्त तो बॉडी को यहाँ पे लाने में वक्त हो लग जाएगा छह घंटे से ज़्यादा, तो मेरी उस जो नेत्रदान है उसे मैं मतलब वहीं पे कर सकता हूँ या मुझे Chandigarh आके करना पड़ेगा? क्या प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा तब उनके?
तो बेसिकली हमें हमारा देश एक है, हम सब एक हैं, तो हम सब का जो कर्तव्य है कि एक दूसरे की हेल्प करना।
जी। जी।
तो ये जो प्लेजिंग है, प्लेजिंग मान लो कहीं भी करो, उसका मतलब ये नहीं कि उसको डोनेशन वहीं पे ही देनी पड़ेगी।
जी।
तो जिसकी जहाँ भी मृत्यु होती है, हर एक हमारे देश के अंदर हर शहर के अंदर आई बैंक है, तो जहाँ भी मृत्यु हो उसी उसी शहर के अंदर जो भी आई बैंक का नंबर है, आपको गूगल सर्च करोगे मिल जाएगा, अखबार के अंदर मिल जाएगा।
जी। हम्म। जी।
तो उसका नंबर देखो उस शहर के अंदर आई बैंक का नंबर, और उस लोकल आई बैंक को कॉल करके हमें बुला के आंखें दान कर देनी चाहिए, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन में हम अगर लग गए तो फिर उसमें छः से ज़्यादा टाइम लग जाएगा, छः घंटे से, तो कॉर्निया यूज़ करने लायक नहीं होगी।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो प्लेजिंग का मतलब सिर्फ है कि जागरूकता फैलाना, भाई आंखें दान करना चाहते हैं, कहाँ पे करना चाहते हैं, किसको करना चाहते हैं, उसकी बिल्कुल आवश्यकता नहीं, हम किसी भी आई बैंक में आंखें दान कर सकते हैं।
जी। जी।
और ये भी है कि हम जैसे ये सारा कुछ गोपनीय भी रखते हैं, जैसे मान लो जो व्यक्ति आंखें दान करता है उसकी आंख हम किसको लगा रहे हैं वो भी यूजुअली हम बताते नहीं है, क्योंकि वो सारा आई बैंक के अंदर रिकॉर्ड होता है, तो जिसकी बारी है उसको बुलाए जा रहे हैं और जो आंखें आ रही है उसको ले जा रहे हैं, तो आपस में बारी बारी लगाए जा रहे हैं।
जी। जी। हम्म। जी।
तो हम उसमें कोई मैच नहीं करना, कुछ देखना नहीं, सिंपल तरीका है, जो आंखें आ रही हैं उनको सीरियल वाइज लगाते रहना है बस।
जी। जी। डॉक्टर साहब, इस जागरूकता अभियान को अब लगाते इतने वर्ष हो गए हैं, तो कितने प्रतिशत लोग हैं जो अब इस कार्य के लिए आगे आना शुरू हुए हैं? क्या लगता है कि, कि, अ, कितने लोगों में जागरूकता आई है? क्योंकि भारत जैसे देश में जहाँ पे हम लोगों के लिए अपने शरीर को लेके काफी ज्यादा भावनाएं हैं, तो हमें ये लगता है कि अगर कोई हिस्सा हम मरने से पहले काट दे तो शायद स्वर्ग ना मिले, या और ऐसी बड़ी मत धारणाएं हैं जहाँ पे हम लोग बहुत पर्सनल हो जाते हैं। तो क्या लगता है कि इस जागरूकता अभियान से कितने प्रतिशत लोग हैं वो सच में जागरूक हुए हैं?
एक्चुअली आपने बहुत बढ़िया प्रश्न पूछा कि क्योंकि हम ये जो प्रोग्राम कर रहे हैं इसका कारण यही है कि काफ़ी लोगों के अंदर अभी भी ऐसे अंधविश्वास हैं जो ये सोचते हैं, जैसे आपने बताया कि कुछ लोग ये सोचते हैं कि अगर मैं आंखें दान करूंगा तो फिर अगला जन्म जो मेरा होगा उसमें मैं अंधा पैदा होगा।
जी। हम्म। जी।
कुछ लोग ये सोचते हैं कि आंखें दान करके अगर मेरा जो क्रिया किया जाएगा तो वो क्रिया कंप्लीट नहीं होगा, जिसकी वजह से मुझे स्वर्ग नहीं मिलेगा।
हम्म। नहीं मिलेगा।
तो ये सारे सारे किसी भी ग्रंथ के अंदर ऐसा नहीं लिखा हुआ, किसी भी शास्त्र में ऐसा नहीं बोला गया।
हम्म। जी।
तो लेकिन लोगों के अपनी कह सकते हैं कि अंधविश्वास जो कई सदियों से चले आ रहे हैं, उसकी वजह से लोग ऐसा सोचते हैं। लेकिन हम ये जागरूकता अभियान जो इतने सालों से कर रहे हैं, उसकी वजह से ये वाले जो फैक्टर हैं ये काफ़ी कम हो गए हैं। जैसे पहले हम हमारे बत्तीस सेक्टर Medical College के अंदर 2001 में आई बैंक शुरू हुआ था, तो शुरू शुरू में ये हमें प्रॉब्लम आती थी, लेकिन अब हम धीरे धीरे देख रहे हैं कि इस तरह के प्रश्न लोगों के दिमाग में बिल्कुल नहीं है।
जी। जी।
हर व्यक्ति दूसरे की हेल्प कर रहा है।
हम्म।
पहले जैसे हम शुरू में मे बी तीस चालीस डोनेशन साल में मिलती थी, लेकिन अभी हम कम से कम तीन चार सौ हमें हर साल मिल जाते हैं सिर्फ सेक्टर बत्तीस Medical College के अंदर।
जी। जी।
तो ये सारा जागरूकता का बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ है और ख़ासकर जो यंगर जनरेशन है वो ऑटोमेटिकली इनफैक्ट पूछते हैं कि हम आंखें दान करना चाहते हैं, हमें क्या करना है।
हम्म। हम्म। तो कैसे? जी।
स्कूलों के अंदर भी हम जैसे जाते हैं, कॉलेज के अंदर भी जाते हैं, तो काफ़ी बच्चे पहले से ही जागरूक हैं। सिर्फ जो पुरानी पीढ़ियाँ थी जिनके अंदर ये वहम थे, वो धीरे धीरे उनका वहम कम हो रहा है, फिर यंगर जनरेशन आ रही है।
अब दूर हो रहा। जी।
तो I think may be समय आएगा जब नेत्रदान के लिए हमें ये प्रोग्राम करना ही नहीं पड़ेगा।
हम्म। करना है और हर कोई इस चीज़ के लिए खुद जुड़ना चाहेगा।
नेत्रदान
और मुझे लगता है कि जब हम किसी के लिए कुछ अच्छा कर पाते हैं ना, तो एक वो जो अंदर की खुशी है वो भी एक बहुत बड़ी वजह है आज की जनरेशन के लिए कि सबको लगता है कि किसी के लिए हम कुछ अच्छा तो कर पा रहे हैं। डॉक्टर साहब, Chandigarh में कहाँ कहाँ पे इस जागरूकता अभियान को चलाया जा रहा है और किस तरह से चलाया जा रहा है?
जैसे Chandigarh में बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं, जैसे मोस्टली हम जितने कॉलेजेस हैं, कॉलेज के बच्चे वहाँ पे उनको जाके हम उनको हम पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दिखाते हैं, उनको सारा ये प्लेज फॉर्म कैंप लगाते हैं, प्लेज करवाते हैं।
जी। जी। जी।
उसके अलावा फिर हम जैसे हमारा रॉक गार्डन है, सुखना लेक है, वहाँ पे हम पर्टिकुलर स्टॉल लगाते हैं से वीकेंड के ऊपर, तो वहाँ पे जो भी लोग आते हैं उनको हम प्लेज फॉर्म कराते हैं।
जी। जी।
फिर मे भी हमारा प्लान है कि शायद एक आई डोनेशन वॉक भी की जाएगी। तो इस तरह से कई सारे प्रोग्राम करते रहते हैं, चलते रहते हैं।
जी। हम्म।
और ये जो लेक्चर तो इनफैक्ट सारा साल ही चलते रहते हैं।
जी।
तो हम सबको I think ये सोचना चाहिए कि सेल्फलेस सेवा अगर कोई करना चाहते हैं, ये सबसे बड़ा अच्छा तरीका है, क्योंकि खासकर हम जीते जी भी हमें कुछ नहीं देना पड़ रहा, मृत्यु के बाद हम कुछ देना चाह रहे हैं जो कि हमारा है ही नहीं।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
ठीक है, तो अगर कोई ऐसा करेगा तो डेफिनेटली हम समाज की बहुत बढ़िया सेवा कर सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, इस संपूर्ण जितना भी हमारा कैंपेन चल रहा है इसकी जानकारी तो आपने दी, आखिर में हमारे दर्शकों के लिए कुछ संदेश देना चाहेंगे कि किस तरह से वो अपने आप को और प्रो, और प्रोत्साहित करें सो that कि वो इस चीज़ के साथ और जुड़ सकें।
तो मैं ये कहूँगा कि काफ़ी सारे लोग अवेयर हो रहे हैं। हमें पहले तो खुद को अवेयर करना है, अपने घर वालों को मोटिवेट करना है, साथ में हमारे जो भी फ्रेंड सर्कल है जहाँ पे हम जॉब करते हैं वो लोग हैं, प्लस जहाँ पे हम आसपास पड़ोस में रहते हैं, तो सब लोगों को हमारी नेचुरल ड्यूटी है कि उनको हम समझाएं। क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि लोग आंखें दान का जैसे ब्लाइंड है तो नाम रजिस्टर करा के जाते हैं, फिर हमें कहते हैं कि आ, मेरा नंबर अभी तक क्यों नहीं आया।
जी।
क्योंकि पहले जैसे हमारी वेटिंग तीन तीन साल तक होती थी, धीरे धीरे फिर अब दो साल होगी। तो फिर हम उनको पूछते हैं कि क्या आप आप अपनी आंखें दान करना चाहोगे, तो वो सोचना शुरू कर देते हैं।
जी।
तो हमें ये सोचना चाहिए कि हमें लोगों की हेल्प करनी है, ना कि हेल्प लेनी है।
जी।
तो जब हमारा ये भाव होगा कि हमें दूसरों की हेल्प करनी है तो ऑटोमेटिकली हम नेत्रदान के लिए खुद आगे आएंगे। और जो काम मैं कर रहा हूँ ये सारा कुछ हर व्यक्ति कर सकता है।
जी।
जो मैंने बताया ये सारा हम समझें और हमारे आसपास जो भी लोग रहते हैं उनको हम खुद समझाएं, क्योंकि हम सब जगह नहीं पहुंच सकते।
जी।
तो इस तरह से अगर हम सबको समझाएंगे तो समाज डेफिनेटली जागरूक होना चाहता है, उसको हमें जागरूक करना है। करेंगे तो हमारे देश के अंदर I think कोई भी नेत्रहीन फ्यूचर में नहीं होगा।
कड़ी से कड़ी जुड़ती जाएगी तो कहीं ना कहीं इस जो हमारी मुश्किल है इसे हम कहीं ना कहीं कोई हल पा ही लेंगे। जी हाँ दोस्तों, कभी-कभी हमारे द्वारा लिया एक निर्णय ना सिर्फ हमारे जीवन को उद्देश्य दे जाता है बल्कि किसी के जीवन की रोशनी की वजह भी बन जाता है। तो अगर आप नेत्रदान कर सकते हैं तो ना सिर्फ नेत्रदान कीजिए बल्कि अपने नेत्रों को अपने बाद इस दुनिया को देखने का मौका भी दीजिए और साथ में हो सके तो अन्य लोगों को भी प्रोत्साहित करें ताकि किसी के अंधेरे में रोशनी की एक किरण आ सके। स्टूडियो में साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद डॉक्टर साहब।
Thank you Sachin ji, thank you, thank you very much.